नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। ज्योतिष में आजकल एक नया ट्रेंड चल गया है, कुंडली दिखाइए और कुंडली में कोई भी समस्या हो तो लोग कह देते हैं कि भैया तुम्हारी कुंडली में पितृ दोष है, इसकी शांति कराओ। दो योग ऐसे हैं जो ज्योतिष के बाजार को गर्म किए हुए हैं, एक है काल सर्प दोष और दूसरा है पितृदोष। आखिर ये पितृदोष होता क्या है, इसका सच क्या है, ये आपको आज अपने अंक में हम बताएंगे। चाल चक्र में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे पितृदोष के प्रभाव के बारे में। किन दशाओं में, किन स्थितियों में पितृदोष बन जाता है, कब बन जाता है, इसको जानेंगे। और अगर कुंडली में पितृदोष है तो इसका निवारण कैसे करेंगे, इस विषय पर भी आज बात करेंगे। तो पितृदोष का पूरा मामला क्या है, पूरी स्थिति क्या है, ये समझने की और समझाने की कोशिश आज के अंक में हम करेंगे और आपको बताएंगे कि पितृदोष को लेकर के जो तमाम तरह की बातें कही जाती हैं, तमाम तरह की बातें बताई जाती हैं, वो कितनी सच हैं, कितनी सही हैं। चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि पितृदोष होता क्या है और पितृदोष का प्रभाव क्या है, इफेक्ट क्या है। देखिए, जीवन की उन्नति में तमाम चीजें बाधाएं उत्पन्न करती हैं। कोई भी जीवन हो, किसी का भी जीवन हो, बिना बाधा के जीवन नहीं चल सकता। बाधा तो आएगी ही, और ये बाधा आती है दोषों की वजह से, तमाम रुकावटों की वजह से। कुछ दोष इसमें जाने पहचाने होते हैं और कुछ दोष होते हैं अज्ञात। जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, सब कुछ बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन अचानक से रुकावट आ जाती है, अचानक से कोई ऐसी घटना घट जाती है जिसकी वजह से कुंडली के परिणाम ठीक नहीं हो पाते। कुछ दोष ऐसे होते हैं जो जाने पहचाने होते हैं और कुछ अज्ञात दोष होते हैं। इन्हीं अज्ञात दोषों में से एक दोष है पितृदोष। पितृदोष को लेकर दुनिया में जितनी मार्केटिंग है ना, आप सोच भी नहीं सकते हैं। कुंडली में कुछ भी समझ में ना आए, कुछ भी बुरा हो रहा हो तो क्यों हो रहा है, तुम्हारी कुंडली में पितृदोष है, ये तुरंत कह देते हैं लोग। और शांति कराओ वरना तुम्हारी जिंदगी में कुछ नहीं होगा। पितृदोष जो है वो आमतौर पर राहु से बनता है। राहु की विशेष स्थितियां ही इस दोष का, पितृयोग का निर्माण करती हैं।
बेसिकली कुंडली का जो रहस्य है, कुंडली का जो अज्ञात पक्ष है, वो राहु है। और राहु की वजह से जब अलग-अलग तरह की स्थितियां बनती हैं तो इनको लोग कहते हैं pitradosh, इनको लोग कहते हैं काल सर्प दोष। बेसिकली ये प्रॉब्लम्स राहु की होती हैं। आप सीधा ये भी कह सकते हैं कि तुम्हारी कुंडली में राहु की स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए राहु के उपाय करो। लेकिन लोग ये नहीं कहते, लोग कहते हैं कि तुम्हारी कुंडली में pitradosh है, इसका उपाय करो। यानी मामला जो जुड़ा होता है काल सर्प दोष का या pitradosh का, उसके पीछे जो मुख्य ग्रह होता है वो राहु होता है। तो बजाय हम राहु की जिम्मेदारी के हम ये कह देते हैं कि तुम्हारी कुंडली में pitradosh है, जबकि सच्चाई ये है कि राहु की अलग-अलग जो निगेटिव स्थितियां होती हैं वो निगेटिव स्थितियां पैदा करती हैं, निगेटिव प्रभाव देती हैं, और इसी को लोग pitradosh का नाम देते हैं। pitradosh से डरने की जरूरत नहीं है, राहु की एक निगेटिव स्थिति है जिसके लिए राहु का उपाय करना चाहिए। सवाल यह पैदा होता है कि हर आदमी की कुंडली में तो pitradosh होता नहीं या राहु की निगेटिव स्थिति तो होती नहीं, कुंडली में आखिर pitradosh क्यों होता है? देखिए, राहु का मतलब होता है आपके पूर्व जन्म के और इस जन्म के बीच का जो संबंध है, जो रिलेशन है, वो कैसा है। आपके पूर्व जन्म के कर्म कैसे हैं जिनका प्रभाव इस जन्म पर पड़ रहा है। अगर इसको देखना है तो आपको राहु को देखना होगा, समझना होगा। पूर्व जन्म का जो हिस्सा जिंदगी में होता है वो राहु होता है। इसलिए अगर पूर्व जन्म में आपने अपने माता-पिता की अवहेलना की हो, माता-पिता की बात नहीं मानी, माता-पिता को कष्ट दिया हो, तो इस जन्म में राहु खराब होता है और वो pitradosh के माध्यम से सामने आ जाता है। आपने अपने दायित्वों का अगर पूर्व जन्म में ठीक तरीके से पालन ना किया हो, पूर्व जन्म में आप पिता रहे हो, बच्चों की देखभाल ना की हो, पूर्व जन्म में आप माता रहे हो, बच्चों का पति का ध्यान न दिया हो, यानी पूर्व जन्म में अगर अपने दायित्वों का आपने ठीक से पालन नहीं किया है तो इसका प्रभाव इस जीवन में जरूर दिखाई देगा pitradosh के रूप में। आपने अपने अधिकारों और शक्तियों का दुरुपयोग किया है। पूर्व जन्म में आप ऐसे पद पर थे, ऐसी स्थिति में थे जब आप बड़े शक्तिशाली थे, अधिकारी थे, और आपने उसका दुरुपयोग किया, लोगों को परेशान किया, तो इस जन्म में राहु निगेटिव कुंडली में होगा और उस राहु के निगेटिव स्थिति को हम कहेंगे pitradosh है।
और अगर पूर्व जन्म के ऐसे कर्म हैं जिसका फल आप नहीं भुगत पाए हैं तो इसका असर आपकी जिंदगी पर इस जन्म में जरूर दिखाई देगा। व्यक्ति को जीवन में हर कदम पर असफलता मिलती है और आदमी समझ नहीं पाता। बहुत सारे लोग ये शिकायत करते हैं कि भाई मैंने किसी का नुकसान नहीं किया, मैंने सबके लिए अच्छा सोचा, मैं अच्छे रास्ते पे चला, फिर भी मेरे साथ बुरा होता है। वो इसलिए होता है कि पूर्व जन्म का जो अकाउंट बैलेंस है वो अभी क्लियर नहीं हुआ है। बहुत सारे लोग ये शिकायत करते हैं कि मैं जितनी पूजा करता हूं दिक्कतें उतनी होती हैं। जब आप पूजा पाठ करते हैं, ईश्वर के शरण में जाते हैं, तो आपकी गड़बड़ियां साफ होनी शुरू होती हैं, आपकी गंदगी निकलनी शुरू होती है और आप घबरा जाते हैं। होता यही है कि पूर्व जन्म के जो कर्म हैं पहले उनका भुगतान होगा, पहले वो पूरे होंगे, तब जाकर के आपके शुभ कर्मों का प्रभाव आपको प्राप्त होगा।